इस लेक्चर में हम लोग वाटर का स्ट्रक्चर ड्रॉ करना सीखेंगे। साथ ही साथ मैं सेट ऑफ रूल्स बताऊंगा जिसका यूज करके तुम किसी भी अदर स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर सकते हो। ये चार रूल है जिसका यूज करके हम किसी भी स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो रूल है हमारे पास वो है identify the central atom. Central atom can be that atom which is minimum in number. तो यहां पे अगर तुम देखोगे तो तुम्हारे पास क्या है, हाइड्रोजन है, एक और हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है। तो मिनिमम नंबर किसका है, ऑक्सीजन का। तो probably oxygen could be our central atom. तो पहला रूल ऑक्सीजन के लिए वैलिड है। दूसरा रूल का देखते हैं, इट इज लीस्ट इलेक्ट्रोनिगेटिव। नहीं, ऑक्सीजन मोस्ट इलेक्ट्रोनिगेटिव है इन तीनों एलिमेंट में से, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में से ऑक्सीजन मोस्ट इलेक्ट्रोनिगेटिव है। तो दूसरा रूल इसको फेवर नहीं कर रहा, दूसरा रूल ऑक्सीजन को फेवर नहीं कर रहा, पहला रूल फेवर कर रहा है। It is larger in size. हाँ ऑब्वियस सी बात है, ऑक्सीजन हाइड्रोजन से साइज में बड़ा होता है, ये भी रूल इसको फेवर कर रहा है। H and F can not be central atom. तो देखो यार, एच जो होता है वो सबसे स्मॉलेस्ट साइज होता है पीरियोडिक टेबल के अंदर में। तो सी जो रूल है वो कहता है कि जो सेंट्रल एटम होना चाहिए वो लार्जर साइज का होना चाहिए। तो अगर एच वहां है तो वो कभी भी सेंट्रल एटम नहीं होएगा, बिकॉज वो सबसे छोटा होता है पीरियोडिक टेबल में। तो एच के साथ वाला जो बंदा होगा वो सेंट्रल एटम बन जाएगा। दूसरी बात है यहाँ पे F can not be the central atom, ये भी ये वाला रूल बताता है कि लिस्ट इलेक्ट्रोनिगेटिव होना चाहिए। एफ जो है, फ्लोरीन जो है वो पीरियोडिक टेबल के अंदर मोस्ट इलेक्ट्रोनिगेटिव है। तो फ्लोरीन और हाइड्रोजन कभी भी सेंट्रल एटम नहीं बन सकता। तो एफ के साथ जो बंदा आएगा उसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी पक्का है कि एफ से कम होगा, और एच के साथ जो बंदा आएगा उसका साइज पक्का है कि एच से बड़ा होगा। तो इस केस के अंदर हम देख सकते हैं कि तीन पॉइंट जो है वो को सपोर्ट कर दिया कि ऑक्सीजन जो है वो सेंट्रल एटम होगा। तो इन चार में से अगर तीन बंदा भी इसको सपोर्ट कर रहा है तो हम बोलेंगे हाँ वो ही सेंट्रल एटम हो जाएगा। रूल नंबर वन के अंदर ही जो हमें दूसरा स्टेप करना है वो है इसके लोन पेयर को रिप्रेजेंट करना है। तो इसका कॉन्फ़िगरेशन अगर लिखोगे तो one S two, two S two and two P four, right. तो ओवरऑल आउटर मोस्ट में अगर तुम देखो तो ये दो लोग आउटर मोस्ट ऑर्बिट है जिसमें कि छह इलेक्ट्रॉन है, तो हम यहाँ पे छह इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करवा देंगे। हमने दो को ऑलरेडी करवा रखा है, चार हो गया, पांच हो गया, छह हो गया। हाइड्रोजन की बात करें तो इसका एटॉमिक नंबर होता है वन, तो हम बोलेंगे इसका जो कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा, अगर हाइड्रोजन की बात करें तो इसका कॉन्फ़िगरेशन वन एस वन हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे हाइड्रोजन लिखूंगा और इसके इलेक्ट्रॉन को भी रिप्रेजेंट कर दूंगा विथ वन इलेक्ट्रॉन। और लेट सपोज मैंने यहाँ पे एक और हाइड्रोजन रखा, इस पे भी एक इलेक्ट्रॉन हमने रिप्रेजेंट करवा दिया। तो rule number one, central atom select करना और जो भी इलेक्ट्रॉन लोन पेयर इस सेंट्रल एटम के ऊपर या टर्मिनल एटम जो हमारा बन गया है उसके ऊपर बनेगा हम उसे रिप्रेजेंट कर देते हैं। इतना चीज हम रूल नंबर वन के अंदर करेंगे प्रत्येक स्ट्रक्चर ड्रॉ करने के लिए। नंबर टू क्या कहता है, फर्स्ट सेटिस्फाई टर्मिनल एटम्स। तो टर्मिनल एटम जो भी होगा उसे पहले हमें सेटिस्फाई करवाना होगा।
तो रूल नंबर टू यहाँ पे क्या लिख रहा है? Terminal atoms must have their octet and duplet completed. तो इस केस के अंदर अगर तुम यहाँ पे देखो oxygen is the central atom and hydrogen is the terminal atom, तो हाइड्रोजन का डुप्लेट होता है रादर देन ऑक्टेट। तो इसका डुप्लेट का मतलब इसको दो इलेक्ट्रॉन तो चाहिए ही चाहिए। तो ये बोलेगा कि मैं तुम्हारे साथ बॉन्ड बना रहा, मेरे को दो इलेक्ट्रॉन मिल गया। ये बोलेगा कि मैं तुम्हारे साथ बॉन्ड बना रहा, मेरे को भी दो इलेक्ट्रॉन मिल गया। सबसे पहला जो काम हमारा होता है टर्मिनल एटम को सेटिस्फाई करवा दो और फिर हम रूल नंबर थ्री पे चले जाते हैं। रूल नंबर थ्री कहता है check on the central atom. अब हमें सेंट्रल एटम को चेक करना है और रूल नंबर फोर कहता है कि अगर कोई पॉजिटिव या निगेटिव चार्ज है तो हमें उसे मैनेज करना पड़ेगा। वाटर के केस में हम देख सकते हैं कि we don't have any positive और निगेटिव चार्ज, तो हम बोलेंगे कि रूल नंबर फोर तक हमें तो आना ही नहीं है, थ्री रूल नंबर तक जाते ही हमारा काम बन जाएगा। हमने ड्रॉ कर लिया है central atom and terminal atoms को। अब हमें रूल नंबर थ्री अप्लाई करना है यहाँ पे, check on the central atom. If the central atom is from second period, that is lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine and neon, तो ये अपना ऑक्टेट एक्सपेंड नहीं कर सकता। अब क्यों नहीं कर सकता ऑक्टेट एक्सपेंड, ये बात समझेंगे। और ऑक्टेट एक्सपेंशन का क्या मतलब होता है। देखो यार, अगर तुम्हारा एलिमेंट फ्रॉम सेकेंड पीरियड है, पीरियोडिक टेबल के सेकेंड पीरियड से है, मतलब इनमें से कोई है, तो वो अपना ऑक्टेट एक्सपेंड नहीं कर सकता। क्या रीजन है? रीजन ये है कि उनके पास डी सबसेल नहीं होता। देखो यार, अगर मैं ऑक्सीजन की बात करूं, ये मैंने यहाँ कॉन्फ़िगरेशन लिख रखा था, ऑक्सीजन की बात करूं तो तुम देख सकते हो कि ऑक्सीजन के पास पहला ऑर्बिट होगा, दूसरा ऑर्बिट होगा और कहानी खत्म, यही दो ही ऑर्बिट है इसके पास। तो अगर इसके पास एन जो है वो दो ही है, एन दो ही है, तो इसके पास एल क्या क्या हो सकता है? अगर तुम्हें थोड़ा सा ये एन और एल वाली कहानी मालूम है फ्रॉम एटॉमिक स्ट्रक्चर, तो तुम बोल सकते हो कि एल जो होता है वो एन माइनस वन तक, कहां से जीरो से एन माइनस वन तक वेरी करता है, तो एल जो है वो जीरो और वन हो जाएगा। इसका मतलब है कि एन इक्वल टू टू के करस्पॉन्डिंग एल जो होगा, जीरो के करस्पॉन्डिंग एस एंड वन के करस्पॉन्डिंग पी, केवल एस और पी होगा, डी इसमें है ही नहीं। और अगर इसमें डी नहीं है, मतलब एन इक्वल टू टू वाले में डी नहीं है, तो इसमें मैक्सिमम कितना इलेक्ट्रॉन रख सकता है ये एन इज इक्वल टू टू वाला, एस में दो इलेक्ट्रॉन रख सकता है और पी में छह इलेक्ट्रॉन रख सकता है। तो हम देखेंगे कि मैक्सिमम इसमें दो और इसमें छह, आठ ही इलेक्ट्रॉन इसमें मैक्सिमम रख सकता है ओ, ओ ऑक्सीजन। सिमिलरली तुम दूसरे एटम्स का भी अगर कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे तो वो भी एन, एन का वैल्यू उसके लिए टू होएगा और एन का वैल्यू टू होएगा, तो हम बोलेंगे कि उसमें केवल एल क्या क्या होगा, एस और पी होगा, जीरो और वन के करस्पॉन्डिंग एस होगा और पी होगा, डी इसमें है ही नहीं। अगर डी नहीं है तो ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर नहीं रख सकता। तो हमेशा ध्यान रखना है जब भी हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं कि अगर सेंट्रल एटम सेकेंड पीरियड का है तो उसका ऑक्टेट, ऑक्टेट जो तुम्हारा आठ इलेक्ट्रॉन, ये मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन ही रख सकता है अपने आउटर मोस्ट में, इसका ऑक्टेट एक्सपेंड नहीं कर सकता। इसमें आठ इलेक्ट्रॉन्स अगर ज्यादा है तो हम समझ लेंगे कि हमारा स्ट्रक्चर जो हम ड्रॉ कर रहे हैं वो गलत है, हमें फिर से उस पर सोचना पड़ेगा।
अभी के लिए हम चेक करते हैं वाटर के इसमें क्या आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है क्या, one two three four five six seven eight. अगर इस वाले को मैं सर्कल करूं तो तुम देख पा रहे हो कि हाँ इसमें एट इलेक्ट्रॉन है, मतलब हमें ज्यादा वरी होने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे जो तुम्हारा वाटर है उसमें सेंट्रल एटम ओ है और ओ का ओ क्योंकि सेकंड पीरियड से है इसीलिए हम थोड़ा सा वरी हो रहे थे कि हो ना हो इसका ऑक्टेट एक्सपेंड कर गया हो। अगर ये ऑक्टेट एक्सपेंशन नहीं हुआ है तो हम बोलेंगे कि तुम ही स्ट्रक्चर हो, किसका, वाटर का स्ट्रक्चर तुम हो। तो हम सिंपली वाटर का स्ट्रक्चर ड्रॉ करना सीख लिए। रूल नंबर थ्री में अगर और थोड़ा सा अपन देखिए कि और क्या क्या बातें कही गई है दूसरे क्वेश्चंस के लिए, आ, तो no need to check if central atom is not from second period. अगर मान लो इन लोगों में से कोई सेंट्रल एटम नहीं है, लेट सपोज फास्फोरस आ गया, सल्फर आ गया, क्लोरीन आ गया, तो हमें चेक करने की जरूरत नहीं है सेंट्रल एटम ऑक्टेट एक्सपेंड हुआ है या नहीं हुआ है। ऑक्टेट एक्सपेंड भी हो सकता है, कोई इशू नहीं है। दूसरी बात, एक नोट पॉइंट करके मैंने यहाँ लिख रखा है, if central atom is from second period element, तो ध्यान रखना है लुईस का जो ऑक्टेट रूल है वहां वो फॉलो कर भी सकता है और लुईस का ऑक्टेट रूल फॉलो नहीं भी कर सकता है। कुछ एग्जांपल अपन देखेंगे इन द फर्दर वीडियोज जिसमें वो ऑक्टेट रूल फॉलो नहीं कर रहा है और फिर भी वो स्टेबल है।